दोस्तों अगर आपको भी कुछ इस तरीके से प्रॉब्लम आ रही है, आपका जो अकाउंट है दोस्तों वो नॉट अलाउड बता रहा है, ठीक है, आपने सारे प्रयास कर लिए हैं फिर भी ये प्रॉब्लम फिक्स नहीं हो रही है, तो बिल्कुल सही वीडियो आपने प्ले किया है। यहाँ पर दोस्तों मैं जो तरीका बताने वाला हूँ उन तरीका से आप दोस्तों ईजिली जो है वो अपने इस whatsapp की प्रॉब्लम को फिक्स कर पाएंगे। तो चलिए फिर आपको बताते हैं। तो इसके लिए दोस्तों आपको सीधे जो है वो अपना गूगल ओपन कर लेना है और यहाँ पर आपको लिखना है whatsapp कॉन्टैक्ट, ठीक है, whatsapp कॉन्टैक्ट लिखेंगे। सबसे पहले ही आपको देखिए यहाँ पर आ जाता है कॉन्टैक्ट whatsapp करके, तो इस पे आपको चले जाना है। अब यहाँ पर जाएंगे ना, ये दोस्तों आपको डायरेक्ट मेथड मैं आपको बता रहा हूँ, इधर उधर घुमा के नहीं, और ये काम भी करता है, ठीक है, बस ध्यान से इस वीडियो को देखो। तो यहाँ पर जब आप जाएंगे तो देखिए आपके सामने एक स्लिप बन के आएगी, एक फॉर्म बन के आएगा। तो उसमें दोस्तों करना क्या है, देखिए सबसे पहले आपको यहाँ पर अपना नंबर डालना है। अब बहुत सारे लोग क्या करते हैं कि भाई अपना कोई भी नंबर दे देते हैं, तो ऐसा नहीं है दोस्तों, आपको वही वाला नंबर डालना है जो बैन हो चुका है, जिसको whatsapp ने बैन कर दिया, तो वो वाला आपको नंबर डाल देना है। यहाँ पर दोस्तों आपको ईमेल देना है और ईमेल वो देना दोस्तों जो आपके फ़ोन में लॉगिन है, ठीक है, और ईमेल को दो बार आपको डालना पड़ेगा कंफर्म करने के लिए, ठीक है। इसके बाद दोस्तों आप जो है whatsapp मतलब किस में यूज कर रहे हो, एंड्रॉयड में कि आईफोन में या फिर आप अपने लैपटॉप वगैरह में। तो अगर लैपटॉप में है तो वेब और डेस्कटॉप पे कर देना, वरना एंड्रॉयड या अगर फ़ोन है तो एंड्रॉयड में और आईफोन है तो आईफोन में, ठीक है। बाकी जियो फ़ोन वाले यहाँ पर के ए आई ओ एस में कर सकते हैं, ठीक है। इसके बाद नीचे दोस्तों आपको आ जाता है मैसेज का। अब जो भी खेल है दोस्तों सब यही का है। यहाँ पर आपको अच्छे से एक्सप्लेन करना है, आपको ज़्यादा कुछ नहीं लिखना है, लेकिन सबसे जो मेन चीज़ है सब्जेक्ट दोस्तों वो आपको ज़रूर डाल देना है। एक मैं मॉडल आपको बताता हूँ कैसे आपको लिखना है। डियर whatsapp टीम, ठीक है। इसके बाद यहाँ पर आपको सब्जेक्ट डाल देना है, किस विषय में आप बात कर रहे हो, ठीक है। तो यहाँ पर लिख देना है कि this this account is not allowed, ऐसे आपको लिख देना है, ठीक है। और यहाँ पर आपको लिख देना है अच्छे से अपने लैंग्वेज में, किसी का कॉपी मत करना, अपने लैंग्वेज में आपको जो है वो लिख देना है कि आप मैंने सारे जो रूल्स और रेगुलेशन है whatsapp के वो फॉलो किए हैं, फिर भी जो मेरा whatsapp है वो बैन कर दिया गया है, प्लीज़ इसे सही करें। आप हिंदी में भी लिख सकते हैं, इंग्लिश अगर आपको आती है तो इंग्लिश में लिख सकते हैं, अन्यथा इसको ट्रांसलेट करके आप कर सकते हैं। और इसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपको अगला स्टेप देखने को मिल जाता है। तो अगले स्टेप में इतना सब कुछ लिखने के बाद आपको क्या करना है, इसे फॉरवर्ड कर देना रहेगा। जब आप सब कुछ यहाँ पर भर देंगे ना तो उसके बाद आप फॉरवर्ड कर सकते हैं। और उसके बाद दोस्तों आपका जो मेल नहीं है उसी मेल पे आपको ये कांटेक्ट करेंगे और वहाँ पर दोस्तों आपको बताएंगे कि आपका जो ये जो whatsapp है किस वजह से बैन हुआ है और रिकवर हो सकता है कि नहीं, ठीक है। तो यहाँ पर लगभग जो है 90% लोगों का हो जाता है, 10% लोग जो बहुत ज़्यादा स्पैम वगैरह में फंस जाते हैं, ठीक है, जिनके नंबर से ज़्यादा स्पैम हुआ होता है तो वो लोगों का नहीं होता, बाकी लोगों का हो जाता है। तो ये दोस्तों काफ़ी अच्छी ट्रिक है, इसको ज़रूर ट्राई कीजिए। Thank you so much.